Hello and Welcome Back Friends Friends, ये एक वीडियो लेक्चर सीरीज है जिसमें हम Railway ALP के लिए Engineering Growing का Slavers को Cover कर रहे हैं इस सीरीज का ये 5 वा लेक्चर है इसमें हम Test Organize कर रहे हैं इसमें हम एक Test Solve करने जा रहे हैं तो अगर आप Railway ALP के लिए तयारी कर रहे हैं और अगर आप सीधे हमारे इस वीडियो अपिसोड पर आए हैं तो इससे पहले जो इस सीरीज के चार वीडियो अपिसोड हैं उनको जरूर देखें और फ्रेंट्स ये वीडियो अपिसोड आपके लिए बहुत जादा इंपोर्टेंट होगा क्योंकि इसमें जो हम इस सवाल बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है और फ्रेंट्स ये जो वीडियो को सिरीज हैं हमारी इंगलिश ौर हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट ने के लिए ही important है beneficial है तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को share कीजिए और हमारे चैनल को subscribe भी कीजिए चलिए start करते हैं यह test है और हमारा इस वीडियो lecture series का पांचवा episode है इसमें हमने 33 questions यहां पर किये हुए हैं तो पहले question को पढ़ने के बाद मैं आपको 5 seconds दूँगा उसमें आपको अपना answer choose कर लेना है फिर देख लेना है कि आपका answer सही है या गलत है so start करते है question number one है 90 degree cone draw करने के लिए किस उपकर्ण का उप्योग किया जाता है ठीक है आपके पास 5 seconds है friends चार option है आपके पास 3060 triangle protector drafting machine या फिर ये सभी सवाल है 90 degree कोन खीचने के लिए किस उपकर्ण का उप्योग किया जाता है तो friends अगर आपने हमारे पहले वीडियो लेक्चर दिया होंगे तो उनमें मैंने सिखाया था कि जो 90 degree का angle है वो 2 satis square यानि 3060 या 45 45 satis square या protector से भी draw हो सकता है और drafting machine जो mini drafting मैंने बढ़ाया था आप लोगों उससे भी draw कर सकते हैं तो इसका जो answer है वो D है option D answer सही है ठीक है इन सभी से 90 degree का कौन draw किया जा सकता है इसके बाद है question number two निम्न में से कौन सा लेड समू सही करम में नहीं है तो यह लेड समू हमें friends मैंने आपको बताया था 18 परकार की pencil होती है 9H से 7B 9H सबसे कोठोर्थम होती है और फिर 8H 7H इस तरीके से यह pencil soft में बदलती चली जाती है so यहाँ पर हमें 4 series दी हुए है हमें बतानी है कौन सी जो इसमें sequence है वो गलत है ठेक है इसमें पहली है H, HB, B, 2B और यह sequence है तो आप देख रहे होंगे जो पहली वाली पहला option जो है इसमें H के बाद F आना था यहाँ पर fine grade की pencil नहीं है तो कौन सा option सही है option number A question number 3 है निम्न में से कौन सी रेखा विमांकन का एक भाग है यानि कौन सी line dimension में use की जाती है dimensioning में use की जाती है तो पिछला lecture हमने line पर ही दिया था उसमें बताया था कि जो lines होती है वो कितने परकार की होती है और कैसे उनको कहां कहां उनका use होता है वो सभी चीज़े हमने discuss करी थी तो अगर मैं फिर से बता देता हूँ अगर आप direct आये हैं इस seat पर इस test पर तो friends हमारी जो chair lecture है वो जरूर देखें उनको देखने के बाद ही आप यह test series करें आपका confidence level high हो जाएगा क्योंकि आप फटा फट से इन सभी questions के answer अपने mind में सोच लोगे तो question no.3 है इसमें आपको time मिल गया है अब आप answer आपने सोच लिया होगा answer क्या है कौनसा answer है extension line ठीक है जो extension line है परसार रेखाए है उनका use dimensioning में किया जाता है ठीक है इसके बाद question no.4 निम में से कौन सी रेखा section के लिए विसेश है यानि sectioning डिखाने के लिए किस line का use किया जाता है तो 5 second आपके पास सोचे और इन चार options में बताईए कौन सा option सही है इसमें पहली है breaking lines, phantom lines, extension lines, cutting plane so मैंने आपको बताया था जो cutting plane line है वो उनको section के लिए use किया जाता है तो सवाल no.4 का answer क्या है? answer is option no.D cutting plane line is the right answer question no.5 है निम में से कौन सा कौन एक या दूनों ही परकार के set square के द्वारा नहीं बनाया जा सकता है 90 degree, 70 degree, 30 degree या फिर 15 degree तो आप बताये कौन सा सही option है मैंने आपको बताया था set square के द्वारा 15 degree और उसके multiple के angle बनाया जा सकते हैं तो इसमें से आप देख सकते हो कौन सा 15 degree का multiple नहीं है 70 degree जो है 15 degree का multiple नहीं है तो सही answer है B, B option is the right answer इसके बाद है 6th question, एक drawing उपकरण सेट में आमतोर पर निम्लिकित सभी सामिल होते हैं सिवाए इसके की, यनि आपको बताना है यह जो चार यहाँ पर दिये हुए है instrument, इनमें से कौन सा instrument है जो drawing box में नहीं होता है वो compass होती है, dividers होता है, और bow divider भी होता है scale instrument box में नहीं होता है, उसमें compass होती है, सारी यह divider होते है तो इसका जो छटे question का जो answer है, वो क्या है, scale है इसके बाद है साथपा question, तो अगर आपने हमारी lecture series को follow किया है तो आप तेजी से इन सभी के answer दे रहे होंगे और friends, एक एक number बहुत ज्यादा importance रखता है competition exam में एक number क्या 0.25 number भी बहुत ज्यादा importance रखता है तो जितने जादा से जादा सवाल सही कर पाए exam में, उतना ही better है इसके लिए यह जो topic है engineering growing अगर आपने एक बार study कर लिया तो बहुत आसान हो जाएगा आपको अगर 10 सवाल आते हैं तो 10 के 10 बहुत आराम से हो जाएगे क्योंकि इतना जादा tough नहीं है और हमने इसको और भी आसान करके आपको सिखाया है अभी जो topic रहा है उनकी video lecture भी अभी आपको मिलती रहेंगी next है question number seven कौन सा line परकार पतला और हलका है which line type is thin and light visible line, central lines, construction lines और all of the above इसमें पूछा गया है कि इन lines में से कौन सी line हम thin और light बनाते हैं ठीक है visible line, central line, construction line या all of the above तो आपके पास 5 second का time है आप देखें कौन सा answer सही है last lecture में मैंने आपको बताया था कौन-कौन सी line का क्या-क्या use होता है कितने परकार से classification किया जाता है lines का visible line को thick line के द्वारा बनाया जाता है, center line को dotted line के द्वारा बनाया जाता है यह जो construction lines है इनको ही thin और light रखा जाता है ठीक है तो option number C is the right answer उसके बाद है which line type is thick and black कौन सी रेका परकार मोटी और काली बनाया जाती है ठीक है visible line, center line, construction line या none of the above तो अभी बताया मैंने साथवे question में बताया जो visible lines है वो thick and black ठीक है मोटी जो परकार की line है उससे बनाया जाती है तो option number A is the right answer इसके बाद है ninth question which type of line has precedence over all other type of lines यहनि अन्य सभी परकार की line उपर किस परकार की रेका को प्रकार को प्रात्मिक्ता दे जाती है अगर कहीं पर यह ski lines यह अपर दी हुई है hidden line, center line, Visible line इन में से कौन सी line को सबसे पहले आप्रात्मिक्ता दोगे so right answer है C जो visible line है उनको सबसे पहले प्रात्मिक्ता दे जाती है इसके बाद है question number 10 लाइनों की प्रात्मिक्ता के बारे में कौन सा गथन सकते है ठेक है पहला है hidden line has presence over a center line यानि जो hidden line है उनको center line से पहले प्रात्मिक्ता दे जाती है ये गलत है या सकते है तीसरा है विजिबल लाइन को मिटल लाइन से पहले प्रात्मिकता दी जाती है ये भी गलत है तो इसमें जो पहला उप्षन है एडन लाइन है प्रेसिडेंस और सेंटर लाइन ये सही आंसर है ठीक है इसके बाद 11 कुशन पर पढ़ते हैं सवाल है मेकै कि इसमय लिए जाती है उनका 1 ले जाती है अगर कहीं पर विशेश रूप से बोला गया है थो अधर ले जाएगी प्रंतों अगर कुछ भी नहीं बोला है तो वहांपर आपको अंडरिंड ओनधून होना चाहिए वह जो ढाइमेंशन है वह receptors में रहेगी सदयव ठीक है इसक जाता है ये भी हम पिछल लेक्चर में डिसकस कर चुके हैं तो आप option को पढ़ते ही answer दे दोगे I think continuous thick line long chain thin line continuous thin wavy line continuous line कुंसा answer सही है दोस्तो answer number C leader line को continuous thin line से बनाया जा सकता है वो straight भी हो सकती है और curved हो सकती है ठीक है और leader line का काम क्या होता है और कैसे draw की जाती है ये भी हमने पिछले lecture में बताया था French curve का उपयोग बनाने के लिए होता है French curve का उपयोग circle बनाने के लिए होता है या फिर ellipse बनाने के लिए होता है या curve बनाने के लिए होता है या polygon बनाने के लिए होता है तो इसका answer आपने जट से दे दिया होगा answer number C curve बनाने के लिए French curve का use होता है French curve एक curved shape का instrument होता है जिसके द्वारा irregular curve बना जाते हैं इसके बाद है question number 14 drafter के कारिये हैं parallel और perpendicular line draw करना concentric circle यानि संकेंदरी वर्थ कीचना जिनका केंदर एक ही हो वक्र कीचना या यह सभी ठेक है देखो drafter से कभी भी हम circle नहीं draw कर सकते concentric circle तो B और D answer तो हड़ गया यहां से और curve भी नहीं draw कर सकते हो तो answer कौन सा सही हो गया answer number A सही है parallel and perpendicular lines इसके बाद है which of the following pencil lads is hardest 14th pencil है यह सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है exams में तो आपको यह ध्यान में रखना है number option number A है H B है B C option है HB और D option है F तो इन में से बताना है सबसे hardest pencil कौन सी है मैंने आपको बताया भी जो 18 परकार की pencil होती है वो hardest से softest होती है 9H से 7B तक 9H सबसे hardest होती है जो B और HB है B soft में आती है और HB आती है medium में तो जो H type की pencil है यह जो H type pencil है यहाँ पर अभी जो 4 option है उन में जो H type pencil है यह सही answer है ठीक है option number A is the correct answer इसके बाद है 16 question किस उपकरण का उप्योग वक्र खीचने के लिए किया जाता है अभी इसके बारे में हम पहले पढ़ चुके है option number B सही है French curve का उप्योग किया जाता है paddle lines can be drone with the help of समानतर रेखाईं खीची जा सकती है समानतर रेखाईं किसके द्वारा खीची जा सकती है T square के द्वारा भी खीची जा सकती है set square के द्वारा भी खीची जा सकती है तो इसका मतलब answer कौन सा सही हुआ answer number D सही है इसके बाद है अठारवा सवाल friends ये PDF में description में भी डाल दूँगा वहाँ से आप ये PDF डाउनलोड कर सकते हो ये with answer की है सबसे last means में आपको answer की मिलेगी चीक है तो ये specifically आप लोगों के लिए ही मैंने बनाई है इसको बनाने में मुझे दो दिन लगे हैं पूरे अठारवा है a series of paper has length to width ratio approximately drawing sheet की लंबाई तथा चोड़ाई का अनुबात होता है हमने सबसे पहले lecture में बताया था कौन सा होता है देखते हैं आपको याद है या नहीं है yes c answer सही है जो option number c है वो सही है ठीक है जो drawing sheet होती है हमारे पास उसकी जो लंबाई और चोड़ाई का जो अनुबात होता है under 2 ratio 1 होता है यानि अगर चोड़ाई 1 है तो लंबाई कितनी होगी under 2 इसके बाद 19 वा सवाल निम्न में से किस रेखा को visible outline के लिए उप्योग किया जाता है visible outline के लिए ध्यान रखना friends हमेसा thick line के लिए use किया जाता है अभी थोड़ी दिर पहले यहाँ पर इसके बारे में कुछ चीज़े आई भी थी ठीक है तो कौन सा इसके बाद 20 वा सवाल निम्न में से किस रेखा को वीमा रेखा के लिए उप्योग किया जाता है यह नि dimension line के लिए तो आपने पिछला lecture अगर ध्यान से पढ़ा होगा friends फ्रेंड जो lecture में पूरा material है उसको आप नोट करें यह स्क्रीन सोट लें लेकिन उनको जरूर अपने पास रखें उनको regular study करते रहें जिससे आपको engineering drawing का एक भी सवाल ऐसा ना लगे कि आप ना कर पाऊ ठीक है तो 20 वा सवाल है निम्न में से किस रेखा को dimension line के लिए यूज किया जाता है तो आपने देखा था वहाँ पर जो continuous thin line है सतत पतली रेखा के द्वारा dimension line, leader line, extension line यह सभी lines जो है continuous thin line के द्वारा रो की जाती है इसके बाद है question number 21 है hatching line कितने कोन पर खीची जाती है जो hatching line है उनका angle होता है 45 degree यह भी तक जो 4 lecture थे उनमें नहीं आया था तो यहाँ पर यह भी clear हो गया है hatching line है hatching line आपको पता ही होगा section के लिए hatching line ड्रो करते है वह last lecture में मैंने बताया था आप लोगों को तो कितने angle पर ड्रो करते है 15 degree पर the dotted lines represented बिंदूदार रेखाएं दरसाती है ड्रोइंग में जो dotted line है वो किस portion को दिखाती है projection line, center line, hatching line या hidden edge को किसको दिखाती है last lecture अगर आपने दिया होगा तो आप बहुत आराम से बता दोगे answer answer number D, इसके बाद है question number 23, webhawk जो T square को से संबंदित नहीं है यानि जो वो part इसमें से आपको बताना है जो T square का नहीं है working edge T square की होती है, blade भी T square का, stock भी होता है T square में Ebony जो होता है यह drawing board का part होता है, ठीक है, तो answer कौन से सही है, D answer सही है इसके बाद 24 question पर पहुंसते है, small bow compass can draw circle less than mm radius, छोटी bow compass के दवारा कितने mm से कम तरिज्या के वर्त बनाये जा सकते है, 25 mm, 30 mm, 35 mm, 40 mm यह सवाल बहुत बार पूछा जाता है friends, तो आपको ध्यान में होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए जो bow compass होती है, छोटी bow compass, उसके दवारा 25 mm से कम, जो radius के circle होते हैं, वो बनाये जाते हैं जो lecture no.3 है हमारा, उसमें हमने divider और bow compass के बारे में बताया है 25 question है, निम में से कौन सा उपयोग divider का उपयोग नहीं है, no.1 गुमाओदार या सीधी रेखाओं को बराबर भागों में वांचे संख्या में विभाजित करने के लिए, दूसरा ये worth बनाने के लिए तो आप second जैसे ही answer पढ़ोगे तो और पढ़ने की व्यावशकता नहीं पढ़ेगी divider का कभी भी उपयोग नहीं होता है, circle बनाने के लिए Circle बनाने का उपयोग चार्कल से इंत आपकास के द्वारा divider का used होता है सिर्फ dimension को डाइमेंशन को anything पर transfer करने के लिए या किसी लाइन को divide करने के लिए ये use होता है divider का circle कभी भी नहीं बनाया जाते हैं डिवाइडर से, Q26, निम्न में से कौन सा उपकरंट 36 रेखा है किछने के लिए उपयोग में किया जाता है, जिसने पहला लेक्चर हमारा दिया है, बहुत आराम से वता सकता है, आंसर है T-square, यहां मिनी ड्राफ्टर भी गिवन है, तो मिनी ड्राफ्टर भी हो सकता है, लेकिन मिनी ड्राफ्टर के और बहुत सारे परपोस होते हैं, यहां सीधा सीधा आप से पूछा गया है, अउनली अक्षेतिस रेखा हैं, तो जो T-square होता है, वो केवल अक्षेतिस पैरलर लाइन ड्रो करने के लिए यूज होता है, तो यहां पर जो आंसर होगा, वो कौन सा होगा, C, इसके बाद है 27, जो बड़ी तरिज्या के वर्त, यानि लार्ज साइज के जो सर्कल होते हैं, उनको बनाने के लिए, किस उपकरण का उपयोग किया जाता है, बो कमपास का लेंथनिंग बार का कमपास डिवाइडर या प्रोटेक्टर, आपको बता होना चीए, और लास्ट लेक्चर में भी हमने बताया है, कि अगर आपको लार्ज साइज के सर्कल ड्रो करने के लिए, तो कमपास में एक डिवाइस होती है, जिसका नाम है लेंथनिंग बार, इ करने के लिए निम्ग में से कौन सा ड्रोइंग टूल उप्योग नहीं किया जाता है, ड्रोइंग क्लिप्स, ड्रोइंग पिन्स, डिवाइडर, अदेसिव टेप, तो ये तो आप बड़े आराम से बता सकते हो, डिवाइडर एक इंस्ट्रूमेंट है, जो की यूज होता है ड्राइमेंशन ट्रांसफर करने के लिए ना कि ड्रोइंग शीट को ड्रोइंग बॉर्ड पर चिपकाने के लिए, क्वेशन नमबर 29, भारतिय मानक संथान के अनुसार मिलिमीटर में पदनाम A3 का अकार क्या है, आपको यहाँ पर ये ड्रोइंग शीट का साइज बताना है A3 साइस का जो ड्रोइंग शीट होता है, वो इन मेंसे कौन सा है, ये वाला है, B है, C है या D है, ठीक है, तो अगर आपने पहला लेक्चर दिया हुआ है, तो आप पड़े रहाम से बताओगे कि सर A है, ठीक है, तो 29 का अंसर हो जाएगा A, निमली मेंसे कौन सा ग्रेड सब से कठोर है, फिर एक और सवाल आ गया है, कठोर तम का, तो 9H से 7B आप जैसे ही करते हो, 9H, 8H, 7H, 6H, यहां से कठोरनेस इसकी कम होती चले जाती है, यहां पर अब देखते है, H में दो ही है, हमारे पास, मैंने आपको बताया, B की जब भी बात होगी, तो soft, H भी अगर कही कहीं लिखा होगा, तो medium, H कहीं लिखा है, तो hard, अब यहां पर comparison करते है, 6H, तो इसमें जो 6H आता है, वो hardness से softness की तरफ चलते वे सबसे पहले आता है, तो इसलिए सबसे hard pencil कौन से होगी, 6H pencil, जो यहां पर given है, उन में से, ठीक है, वैसे अगर hardest की बात करें, तो 9H सबसे क जो size होगा, वो क्या होगा, friends, यह size है, drawing sheet का, जो A0, A1, A2, A3, A4 और A5 तक given किया जाता है, यह A4 size है, आपको बताना इससे next, यानि A5 size, तो इन 4 options में आपको बताना है, तो इसमें जो option number 1 है, यह correct answer है, next बढ़ते हैं, 32, question पर, board के किनारे पर T square slide करने के लिए बना जाता है बोर्ड के किनारे पर T square चलाने के लिए, इन में से कौन सी चीजे जो बनाई जाती है, बोर्ड पर, तो इन में से जो D है option, Ebony जो है, वो बोर्ड के किनारे पर बनाई जाती है, इसके बाद है, लास्ट कॉस्चन, वार्पिंग किरिया रोकने के लिए बोर्ड के back पर लगा पा जाता है तो उस किरिया को रोकने के लिए बैटन्स लगाई जाती है तो option number D is the correct answer तो ये कुछ सवाल थे जो line और instrument से related थे जो exam के लिए बहुत ज़्यादा important है मुझे लगता है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा तो ये वीडियो शेल जरूर करें मिलते हैं next वीडियो एपिसोड में